नमस्कार। जब हमें गले की समस्या कोई होती है तो हमें पता होना चाहिए हम कौन से कौन से टेस्ट करवा सकते हैं या फिर हम अपने डॉक्टर से बोल सकते हैं कि सर आप ये ये टेस्ट करवा लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कौन से कौन से ऐसे टेस्ट होते हैं जो गले की समस्याओं में आप करवा सकते हैं। गले की समस्याओं में कई सारे ऐसे टेस्ट हैं जो सपोर्टिव हैं या फिर कह सकते हैं कि वो अन्य बीमारी की वजह से है या फिर कोई ऐसी बीमारी है जो अलग है लेकिन अफेक्ट आपके गले पर डाल रही है। तो इसके बारे में भी समझेंगे। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि ऐसे कौन से कौन से टेस्ट होते हैं जिनकी सहायता से आप गले की समस्याओं की बीमारियों या गले की समस्याएँ जो आपको हो रही हैं, जैसे अल्सर है, छाले हैं, गले में सूजन है या जो आपका वॉइस बॉक्स है उसमें सूजन है, लैरिंग्स जिसे हम बोलते हैं, तो जो भी आपको समस्याएँ हो रही हैं या फिर फेरेंजाइटिस है, गले में लाल दाने, इस सब तरह की जो भी समस्याएँ हैं या फिर गले में कुछ अटका हुआ लग रहा है, तो इन सभी के लिए आपको कौन से कौन से टेस्ट कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहला टेस्ट हमारा होता है थायराइड का। कई ऐसे मरीज होते हैं जिनको थायराइड की समस्या बढ़ने की वजह से, यानी थायराइड की समस्या अगर होती है तो उनकी ग्लैंड्स जो होते बढ़ जाती है। जब थायराइड्स की समस्या होगी मरीज को तो उसको गले में दर्द रह सकता है, उस मरीज को इरिटेशन रह सकता है, उस मरीज को थोड़ा बहुत बुखार भी आ सकता है कई बार। और ज़रूरी नहीं है कि थायराइड की समस्या में बुखार आए, लेकिन अगर ये लंबे समय से आप इसका ट्रीटमेंट नहीं करेंगे तो आपको हल्का हल्का गर्म आंग जैसा लग सकता है, जैसे कहते हैं ना शरीर मेरा गर्म हो रहा है, ऐसी कंडीशन देखने को मिल सकती है। या फिर गले में कुछ अटका हुआ महसूस हो सकता है क्योंकि वहां पर जो आपकी थायराइड की ग्लैंड है वो बढ़ जाती है और हम लोग ध्यान नहीं देते हैं। तो ऐसी कंडीशन में थायराइड हमें एक कॉमनली टेस्ट करा लेना चाहिए जिससे हमें पता लगे कि थायराइड की वैल्यू क्या है, ज़्यादा है या कम है। लेकिन ये थायराइड के जो टेस्ट होता है 25-30 साल से जो कम उम्र के लोग हैं उसमें नहीं कराना चाहिए क्योंकि थायराइड होने के कम चांसेस होते हैं। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट टेस्ट के बारे में। दूसरा टेस्ट होता है आपका एंडोस्कोपी। एंडोस्कोपी टेस्ट जो हमारा होता है उसकी सहायता से हम जान सकते हैं गले में छाले हैं, गले में सूजन है या फिर गले के अंदर कुछ ऐसा ट्यूमर टाइप का है या फिर कोई मांस बढ़ा हुआ है या फिर कुछ ऑब्स्ट्रक्शन है, यानी कोई भी अगर समस्या गले के अंदर होती है तो एंडोस्कोपी रिपोर्ट से आप करा सकते हैं। आपको समझ में आ सकता है कि एंडोस्कोपी रिपोर्ट्स के हेल्पफुल है और एंडोस्कोपी रिपोर्ट की सहायता से हम गले की सभी समस्याओं को लगभग लगभग समझ सकते हैं। इसके अलावा अगर हम थोड़ा सा और नीचे जाएं, जैसे हम खाने की नली कहते हैं ईसोफेगस, तो ईसोफेगस में भी एंडोस्कोपी साथ में ही हो जाता है क्योंकि कई मरीज क्या कहते हैं कि मुझे अटका हुआ जैसा लग रहा है, तो कई बार एंडोस्कोपी में ऐसे मरीज बिल्कुल नॉर्मल उनकी रिपोर्ट आती है और वो मरीज बहुत ज़्यादा घबराए होते हैं।
मैं अभी रिसेंटली में काफ़ी सारी रिपोर्ट देख चुका हूँ गले से रिलेटेड, एंडोस्कोपी स्पेशली। तो एंडोस्कोपी में कुछ भी नहीं है, केवल दो तीन समस्या आ रही है, जैसे कि छोटा मोटा एक अल्सर हो गया, साइड में हो गया, राइट साइड में, लेफ्ट साइड में, या फिर हो सकता है कि उस मरीज को थोड़ा बहुत वहां पर सूजन आ गई हो। इसके अलावा ये कुछ मरीज ऐसे हैं जिनको सबसे ज्यादा जीईआरडी एसिडिटी की समस्या आ रही है, हार्टबर्न की समस्या आ रही है, तो उसकी वजह से गले में कुछ अटका हुआ या ऐसा फीलिंग उस मरीज को हो रही है, कुछ एंजाइटी डिप्रेशन की वजह से हो रही है। तो अभी मैं कह सकता हूं कि 80 टू 90 परसेंट ऐसे केसेस हैं जो एंडोस्कोपी करा चुके हैं लेकिन उनको गले में कोई समस्या नहीं आई है। तो ये आपको समझना होगा, क्योंकि एंडोस्कोपी एक ऐसा टेस्ट है जिसमें अलग अलग रेंज होते हैं, अलग अलग लैब जो आपका आपके जो डॉक्टर हैं जो कर करने जा रहे हैं उनके अलग अलग चार्जेस होते हैं, जो कि 2000 हो सकता है, 2500 हो सकता है, 3000 हो सकता है। ये अलग अलग डिपेंड करता है कि वो टेस्ट कौन सा कर रहे हैं या फिर कौन से डॉक्टर पे आप करवा रहे हैं, किस जगह पर आप करवा रहे हैं। तो ये अलग स्टेट वाइज या डिस्ट्रिक्ट वाइज थोड़ा थोड़ा चेंज देखने को मिल सकता है। इसके अलावा आप करा सकते हैं थ्रोट स्वेब। थ्रोट स्वेब में क्या होता है कि एक छोटा सा कॉटन का टुकड़ा एक स्टिक के सहारे से हम उसमें वहां से म्यूकस थोड़ा सा निकाल लेते हैं, जिससे आप खराश कहते हैं, उसे हम थोड़ा सा सीक्रेशन वहां से निकाल लेते हैं, तो उसे लैब में भेजते हैं कि उसके अंदर कोई वायरस है, बैक्टीरिया है, क्या है या क्या नहीं है। इसी तरीके से नेजोफेरिंक्स जो टेस्ट होता है उसे भी हम स्वैब के जरिए कर सकते हैं। इसके अलावा CT Scan करा सकते हैं। अगर किसी समस्या का समाधान आपको नहीं मिल रहा है, बहुत दिनों से आप परेशान है, बहुत समस्या आप मरीज को हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में CT Scan और एमआरआई भी हम करा सकते हैं, बायोप्सी भी हम करा सकते हैं अगर मरीज को आराम न मिले तो। अगर हमें लगता है कि कोई कैंसर ट्यूमर तो नहीं है, कोई कैंसरस अल्सर्स तो नहीं है, यानी कि वो छाला जो है या फिर जो ट्यूमर है वहां पर कोई अल्सर में कैंसर की सेल्स डेवलप नहीं हो रही हैं, तो उसके लिए हमें बायोप्सी करानी होती है। तो बायोप्सी में ये समस्या का जो समाधान होता है या जो बैक्टीरिया, जो वायरस, जो भी ऑर्गेनिज्म होता है वो देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर फेफड़ों की बात करें, थोड़ा सा नीचे जाए तो फेफड़ों में हम x ray, chest x ray, CT scan करा सकते हैं, जो कि इसकी सहायता से हमें आसानी से पता लग जाता है कि फेफड़ों के अंदर क्या बीमारी है। इसके अलावा भी कई सारे ऐसे टेस्ट होते हैं जैसे कि सीबीसी Blood test. जो सीबीसी में क्या होता है कि अगर कोई एक्यूट इन्फेक्शन होगा आपको तो आपका डब्ल्यूबीसी बढ़ जाता है कई बार, और इसके अलावा न्यूट्रोफिल्स भी बढ़ जाता है। तो कई बार क्या होता है कि मरीज को एक्यूट इन्फेक्शन है और हमें पता नहीं लगता है, हम सीबीसी टेस्ट नहीं कराते हैं।
दूसरा सीबीसी टेस्ट कराने का फायदा ये होता है कि हमें ब्लड लेवल का पता लग जाता है। कई बार क्या होता है कि खून की कमी होती है जिसकी वजह से मुंह के अंदर छाले बहुत ज्यादा होते हैं, मुंह के अंदर छाले और स्पेशली विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से। अगर विटामिन बी ट्वेल्व और आयरन की कमी है तो मरीज को मुंह के अंदर बहुत जल्दी जल्दी छाले होते हैं, रिकरेंट उसको अल्सर्स देखने को मिल सकते हैं। ऐसी कंडीशन में विटामिन बी ट्वेल्व और इसके साथ में आयरन की जो टेस्ट होते हैं वो हमें करा लेना चाहिए, जिससे हमें आइडिया लगे कि वास्तव में शरीर में आयरन कितना है और विटामिन बी ट्वेल्व कितना है। इसके अलावा Laryngoscopy करा सकते हैं और Laryngoscopy में एक होता है L E M G. L E M G मतलब कि लेरिंजियल इलेक्ट्रोमायोग्राफी। इसके अंदर क्या होता है, जो हमारा वोकल कॉर्ड होता है जिसे हम वॉइस बॉक्स कहते हैं, तो उसके मसल्स के अंदर जो नर्व आती जाती हैं उनके अंदर मसल्स के अंदर कितनी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है या नहीं है, इनपुट कितना है, ये सारी चीजें जो वोकल कॉर्ड होता है उसके बारे में हमें जानकारी दे देता है। तो इसका फुल फॉर्म होता है LEMG कहते हैं इसे, या फिर EMG भी कहते हैं। तो LEMG यानी कि लेरिंजियल इलेक्ट्रोमायोग्राफी, जो कि बहुत ही उपयोगी टेस्ट है और स्पेशली जिनका आवाज़ बैठ जाता है या फिर लंबे समय से आवाज़ नहीं आ रही है या फिर जो बोल नहीं पाते हैं या जो लेरिंग्स की समस्याएं मरीज को होती हैं तो वहां पर हम इसे करवा सकते हैं। इसके अलावा self examination, self examination is most important है, क्योंकि सेल्फ एग्जामिनेशन में हम करते क्या हैं, हमें ये पता लगाना होता है कि क्या ये समस्या हमें साइकोजेनिक है या फिर आ, कोई वास्तव में किसी कारण की वजह से है। क्योंकि अभी कुछ ऐसी सिचुएशंस है जो समस्याएं आपको साइकोजेनिक हो रही हैं, यानी कि दिमाग की वजह से हो रही हैं। एंजाइटी है, डिप्रेशन है, हल्का फुल्का और डर है, फियर है, तो ऐसी कंडीशन में हमारे अंदर कुछ हार्मोन्स रिलीज होते हैं, हार्मोन्स निकलने लगते हैं। ऐसी सिचुएशन में और हार्मोन्स की वजह से काफी सारी समस्याएं हमें देखने को मिल सकती हैं। तो ऐसी कंडीशन में हमें ये सेल्फ एग्जामिनेशन से पता लगाना होगा कि वास्तव में हमें ये साइकोजेनिक है या फिर रियल में कोई ऑर्गेनिज्म है, कोई बैक्टीरिया है या वायरस है या फंगाई है या पैरासाइटिक इन्फेक्शन है। तो जो भी होगा वो अगर रियल में होगा तो वो समस्या आपको कंटिन्यूसली बनी रहेगी, वो थोड़े बहुत दिनों बाद ठीक नहीं होगी। और अगर साइकोजेनिक होगा तो जैसे ही आपका उस समस्या से ध्यान हटेगा वो समस्या ठीक हो जाएगी, और फिर जैसे ही फिर से आपका दिमाग उस, उस समस्या पर जाएगा तो समस्या आपकी फिर से बढ़ने लगेगी, स्टार्ट हो जाएगी। ये होता है साइकोजेनिक। साइकोजेनिक कफ होता है, साइकोजेनिक काफी सारी बीमारियां देखने को मिलती है। इसके अलावा डॉक्टर से एग्जामिनेशन करा सकते हैं, यानी कि आप डॉक्टर के पास जाएं और उनसे एग्जामिनेशन करवाएं, प्रॉपर एग्जामिनेशन, जिससे आपको पता लगे कि गले में टॉन्सिल्स तो नहीं है या गले में कुछ और समस्या तो नहीं है, अल्सर्स तो नहीं है। टॉर्च लगा के देख लेते ना गले की सामने की दीवार पर, गले के अंदर थोड़ा बहुत उनको आ, समझ में आ जाता है कि वास्तव में आपको क्या समस्या है। थोड़ा बहुत नहीं, बहुत कुछ समझ में आ जाता है। अगर आ, अगर आप एक अच्छे डॉक्टर के पास जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आपकी टॉर्च से देखने पर ही क्लियर हो जाती हैं। तो आज इस छोटे से वीडियो में हमने समझा टेस्ट के बारे में। काफ़ी सारे ऐसे टेस्ट होते हैं जिन्हें हम आसानी से और अपने डॉक्टर से मिलकर के करवा सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें। और आपका एक सीरीज है जो है मैंने आपसे वादा किया था, बहुत जल्द आपका सीरीज आपको देखने को मिलेगा और मैं चैनल पर नोटिफिकेशन भी इसके बारे में डाल दूंगा। बहुत जल्दी आपको ये सीरीज गले से रिलेटेड, स्पेशली गले की बीमारियां, इलाज, कारण, लक्षण, सभी जितनी भी बीमारियां हैं गले से रिलेटेड, वो सभी आपको सीरीज में देखने को मिल जाएंगी। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरीके से नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना प्यार देते रहिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day.